Hello everyone, welcome to FOC class 11 and 12। Students, आज की वीडियो सभी board स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 12 के practical एंड viva के बारे में। एंड अगर आपके पास Information Technology IT code 802 subject है, सो उसके practical के बारे में डिटेल डिस्कशन करेंगे। ओके, सो सबसे पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे जो कि सभी स्टूडेंट्स के लिए कॉमन है अगर आप board के practical एग्जाम्स दे रहे हैं तब। आपके practical स्टार्ट होने वाले हैं फ्रॉम मंडे 1 जनवरी एंड तब से लेके और फिर जो भी गिवन ड्यूरेशन है उसके बीच में आपके प्रैक्टिकल्स हो सकते हैं। Then external examiner for practical to be appointed by board means अगर हम स्पेसिफिकली class 12 की बात करते हैं तो अगर आपका किसी भी सब्जेक्ट में practical है तो उसके लिए एग्जामिनर एक्सटर्नल होंगे, मीन्स वो बाहर से आएँगे एंड उन्हें कौन अपॉइंट करता है, board अपॉइंट करता है, स्कूल अपॉइंट नहीं करता है। ओके, सो जो board एग्जामिनर अपॉइंट करेंगे वही एग्जामिनर आपका practical कंडक्ट कराते हैं। सो, जब भी आपका practical होता है तब आपको सिर्फ practical परफॉर्म नहीं करना होता है, उसके रिगार्डिंग कुछ थ्योरी पोर्शन भी मेंशन करना होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका कोई केमिस्ट्री का practical है तो आप उसमें जो भी एक्सपेरिमेंट लैब में परफॉर्म करेंगे वही एक्सपेरिमेंट उसका थ्योरी पोर्शन आपको अपनी practical आंसर book में मेंशन करना होता है। IT की बात करें तो यहाँ पर आप जो भी प्रोग्राम या फिर क्वेरी आप practical में रन करके शो करेंगे वही आपको अपने आंसर book में मेंशन करनी होती है। मींस जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं वो आपके टीचर आपको प्रोवाइड कर देते हैं। ओके, सो आपको practical आंसर बुक्स प्रोवाइड होंगी एंड ये board प्रोवाइड करता है। ओके, देन आपको कैसे पता कि आपका एग्जैक्टली कौन सा practical किस दिन है, तो वो चीज़ें आपको इन्फॉर्म करेगा आपका school, date and time, means किस दिन है practical एंड किस टाइम से किस टाइम तक है, क्या ड्यूरेशन है, वो सभी चीज़ें आपका स्कूल आपको इन्फॉर्म करेगा। जो भी नेसेसरी इंस्ट्रक्शंस होंगे वो आपका स्कूल, आपके जो स्पेसिफिक टीचर्स हैं सब्जेक्ट्स के, वो आपको सारे स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस दे देंगे। ओके, सो आपको ये पता चल गया है कि आपके जो practical एग्जाम्स हैं वो कब से स्टार्ट हो रहे हैं, from first week of January means Monday 1 January, and उसके बाद आपके प्रैक्टिकल्स कंडक्ट कराए जा सकते हैं। एग्जैक्टली कौन सा practical किस दिन एंड किस टाइम होगा ये चीज़ आपका स्कूल आपको इन्फॉर्म करेगा। ओके।
Then the last and the most important point, आपको practical एग्जाम्स में प्रेजेंट रहना है, क्योंकि एक बार practical exam हो गया मतलब हो गया, उसके बाद आप अगर एबसेंट हैं तो आपके लिए दोबारा वो कंडक्ट नहीं कराया जाएगा। ओके, एंड जो डेट फिक्स हो जाती है, आपको जो डेट बता दी गई है कि आपका practical exam इस दिन होगा तो उसी दिन होता है आपका practical exam, उसको फिर एक्सटेंड नहीं किया जाता है। ओके, सो आप टाइमली प्रेजेंट रहें, जो भी टाइम गिवन है आप टाइम से पहले पहुँचें एंड वहाँ पर अवेलेबल रहें। आपके टीचर कोई भी इंस्ट्रक्शन देंगे आपको, आपका स्कूल आपको कोई इंस्ट्रक्शन देगा तो वो आपको फॉलो करने हैं। एंड ऑफकोर्सली आपको डिसिप्लिन में रहना है। आपको जो भी ड्रेस इंस्ट्रक्ट की जाएगी कि आपको ये वाली ड्रेस पहनकर आनी है, आप वही ड्रेस पहनेंगे। एंड आपको जो भी इंस्ट्रक्शंस आपका स्कूल, आपके टीचर्स प्रोवाइड करते हैं वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। ओके, एंड एक्सटर्नल एग्जामिनर के सामने प्रॉपरली बिहेव करना है, पोलाइटली बिहेव करना है। सो, अभी तक हमने डिस्कस किए वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपको ध्यान में रखने हैं regarding the practical of class 12। अब हम बात करने वाले हैं information technology IT code 802 के practical के बारे में। अब हम एक डिटेल डिस्कशन करेंगे कि आपको IT का practical कैसे करना है एंड उसमें क्या-क्या होता है। ओके, सो जो Information Technology code 802 का practical है वो टोटल 40 मार्क्स का है। सबसे पहले हम डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं मार्क्स की। Practical वर्क के लिए आपको मिलेंगे 20 मार्क्स, देन practical फाइल के लिए आपको मिलेंगे 10 मार्क्स, देन viva के लिए 5 मार्क्स एंड प्रोजेक्ट के लिए 5 marks. So in total 40 marks का practical हो जाता है। सबसे पहले जो डेट एंड टाइम है practical का वो आपको आपका स्कूल एंड आपके टीचर्स इन्फॉर्म कर देंगे पहले से। सो आप उस चीज़ को नोट करके रख लें एंड ध्यान में रखें। देन practical के दिन आपको पहली बात प्रॉपरली डिसिप्लिन में रहना है एंड आपको प्रॉपरली ड्रेस्ड होकर जाना है। देन आपको जो भी आपकी practical फाइल है, प्रोजेक्ट फाइल है, वो सभी आपको अपने साथ लेकर जानी है। कुछ स्कूल्स में पहले से सबमिट करा लेते हैं practical फाइल, प्रोजेक्ट फाइल, तो वो भी ठीक है, बट अगर आपके स्कूल में सबमिट नहीं कराई है तो प्लीज़ आप लेकर जाएंगे अपनी practical file, okay, and project file also. So आपका practical वर्क में क्या होता है अब हम ये डिस्कस करते हैं। सो बेसिकली आपको एक practical आंसर book मिलती है एंड उसके लिए आपको क्वेश्चंस डिक्टेट किए जाएंगे। सो, आपको वो क्वेश्चन अपनी आंसर book में मेंशन करने हैं एंड देन उनके सॉल्यूशंस मींस आंसर्स लिखने हैं।
इस practical आंसर book पे आपको अपनी डिटेल्स भी मेंशन करनी होती है। जैसे आपके टीचर आपको इंस्ट्रक्ट करेंगे उन इंस्ट्रक्शंस को सुनकर उनके अकॉर्डिंग आपको अपनी practical आंसर book में अपनी डिटेल्स मेंशन करनी है। ओके, एंड वो practical आंसर बुक्स आपको board प्रोवाइड करता है, तो प्लीज़ आप उनमें कोई मिस्टेक नहीं करेंगे क्योंकि आपको दूसरी practical आंसर book प्रोवाइड नहीं होगी। ओके, practical आंसर book में क्वेश्चन आंसर करने के बाद आपको practical वर्क परफॉर्म करना होता है। कई बार आपको जो क्वेश्चंस दिए गए थे वही परफॉर्म करने को बोला जाएगा एंड हो सकता है कि एक्सटर्नल एग्जामिनर आपसे कुछ और परफॉर्म करने को भी कहे। फॉर एग्जांपल, आपको जो आपकी practical आंसर book में क्वेश्चन दिए गए वो थे जावा प्रोग्राम से रिलेटेड, बट आपके एक्सटर्नल एग्जामिनर ने आपसे कहा कि आप सीक्वल क्वेरीज परफॉर्म करके दिखाइए, तो उस केस में आप सीक्वल क्वेरीज परफॉर्म करके दिखाएंगे। ठीक है, तो जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं वहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शंस पर बहुत ध्यान रखना है। ये नहीं है कि आप बस अपनी आंसर book में खो गए हैं एंड आपके टीचर, आपके एक्सटर्नल एग्जामिनर आपको क्या इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं वो आप बिल्कुल नहीं सुन रहे हैं, ऐसा बिल्कुल मत करिएगा। ठीक है, आप सारे इंस्ट्रक्शंस सुनेंगे क्योंकि वहाँ पर जो वो इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं तो वो इंस्ट्रक्शंस इंपॉर्टेंट हैं एंड आपको वही इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने हैं। ओके, सो practical वर्क में आपको इन टोटल क्या करना है, आपको practical आंसर book में क्वेश्चन एंड आंसर करने हैं, जो भी आपको क्वेश्चन दिया जाएगा उसके सॉल्यूशंस करने हैं, अपनी पर्सनल डिटेल्स इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग मेंशन करनी है एंड then आपको practical वर्क जब परफॉर्म करने के लिए बोला जाएगा तो आपको ध्यान से सुनना है कि आपको क्या परफॉर्म करना है। ओके, अगर आपसे बोला जा रहा है कि जो आपको क्वेश्चन दिए थे practical आंसर book में वही क्वेश्चन परफॉर्म करने हैं तो आप वही परफॉर्म करेंगे। एंड अगर आपको कुछ और क्वेश्चन दिया गया है, कोई और टास्क दिया गया है तो आप वो परफॉर्म करके दिखाएंगे। Okay, so in total practical work के हो जाते हैं 20 marks. Then coming to practical file, यहाँ पर आपको minimum 15 Java programs and minimum 15 queries बनानी होती हैं practical फाइल में। ये मिनिमम लिखा है, ठीक है, आप इससे ज़्यादा बना सकते हैं बट इससे कम नहीं बना सकते हैं। सो, आपकी जो practical फाइल है उसमें 15 जावा प्रोग्राम्स होने चाहिए एंड 15 क्वेरीज माई सीक्वल की होनी चाहिए। उससे ज़्यादा भी हो सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके, बट उससे कम नहीं होनी चाहिए। सो practical फाइल के 10 मार्क्स मिलते हैं। कुछ स्कूल्स में Java programs and my SQL के लिए अलग-अलग फाइल्स बनवा देते हैं एंड कुछ स्कूल्स में एक ही फाइल बनवा देते हैं। सो, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसा आपके स्कूल ने आपको इंस्ट्रक्ट किया है, आपके टीचर ने आपको इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, आप उन्हीं को फॉलो करेंगे। एंड आपकी practical फाइल अगर पहले से आपने सबमिट कर दी है तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर सबमिट नहीं की है तो प्लीज़ आप उसे सबमिट कर दें, या फिर अगर आपको ये इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि आपको practical के दिन ही लेकर आनी है तो आप उसको ज़रूर लेकर आएंगे, भूलेंगे बिल्कुल नहीं। ओके, क्योंकि इसके टेन मार्क्स हैं। Then coming to viva, five marks. So ये viva कौन-कौन ले सकता है? इंटरनल एग्जामिनर ले सकते हैं, एक्सटर्नल एग्जामिनर ले सकते हैं। एंड viva में कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सब स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती है। तो सबसे पहली बात, क्वेश्चंस आपके सिलेबस से ही पूछे जाएंगे। ओके, आपको इस बारे में टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि वो मुझसे बाहर से क्वेश्चन पूछ लेंगे, वो आपके सिलेबस से ही क्वेश्चन पूछते हैं। ओके, सो सबसे पहले आपका जो practical वर्क है, मींस जो आपको क्वेश्चन दिए गए थे practical आंसर book में लिखने के लिए, उससे रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जो आपने practical परफॉर्म किया है उससे रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि आपने ये कैसे परफॉर्म किया है, या फिर जो भी आपने कमांड क्वेरी यूज़ की है उसका क्या यूज़ है, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट, आपने जो practical फाइल सबमिट की है, देखिए स्टूडेंट्स, कुछ स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं कि वो दूसरे स्टूडेंट की practical फाइल ले लेंगे, उसे बिल्कुल कॉपी पेस्ट की तरह एज it is copy कर लेंगे, एंड क्या करते हैं वो खुद लर्न नहीं करते हैं चीज़ों को, वो सिर्फ कॉपी पेस्ट में लगे रहते हैं। तो प्लीज़ ऐसा मत करना, क्योंकि आपकी practical फाइल से हो सकता है कि आपका एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ ले। तो एटलीस्ट आपने अगर अपनी कॉपी की भी है, अपनी practical फाइल कॉपी की भी है, तो भी आप एक बार उसको देख लें, ताकि अगर आपका एग्जामिनर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ रहा है तो आपको वो आता है, आप उसको आंसर कर सकते हैं। ओके, सो आपको practical फाइल भी अच्छे से प्रिपेयर कर लेनी है। अब आप कहेंगे कि वो सब तो ठीक है मैम, बट हमें कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बता दो viva में, तो उसके लिए तो मैं एक ही बात कहूँगी, आप sample paper book से प्रिपेयर कर लें, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस होते हैं viva में वो आपके सिलेबस से ही पूछे जाते हैं। ओके, सो जो sample paper book है उसमें भी सारे क्वेश्चन सिलेबस के ही हैं, तो बेटर रहेगा कि आप sample paper book से क्वेश्चंस प्रिपेयर कर लें। जो वन मार्क क्वेश्चन है, टू मार्क्स क्वेश्चन है, आप उन्हें प्रिपेयर कर लें, तो वहीं से क्वेश्चन बन जाएंगे, उसके बाहर से क्वेश्चन नहीं आएंगे। Okay, and one more important thing, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर practical वर्क में लिखा है Java program and SQL queries, तो सिर्फ जावा और सीक्वल से ही क्वेश्चन बनेंगे। जो एग्जामिनर है वो आपसे बाकी चैप्टर्स के क्वेश्चन भी पूछ सकता है जो कि आपके सिलेबस में गिवन है। तो आप ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि मेरे सिलेबस में तो बस जावा और सीक्वल ही है तो उसके बाहर क्वेश्चन नहीं आएंगे। आपके जो सिलेबस में जितने भी चैप्टर्स हैं उनमें से किसी से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ओके, सो viva के लिए आप sample paper book ले सकते हैं एंड उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है।
प्रोजेक्ट वर्क फाइव मार्क्स का है एंड आपको कोई भी एक एप्लीकेशन बनानी है using Java NetBeans IDE. So इसके आपको फाइव मार्क्स मिलते हैं एंड आपको जनरली आपके टीचर्स असाइन कर देते हैं topics regarding how to make project and on which topic, क्योंकि सारे स्टूडेंट्स का प्रोजेक्ट एक नहीं होता है। आप प्लीज़ कॉपी मत करना, जो भी आपको प्रोजेक्ट टॉपिक आपके टीचर ने असाइन किया है आप उसी पर प्रोजेक्ट बनाएंगे। ओके, एंड अगर किसी स्टूडेंट ने अभी तक practical फाइल प्रिपेयर नहीं की है, प्रोजेक्ट वर्क प्रिपेयर नहीं किया है, बट उसे पता है कि उसे क्या और किस टॉपिक पर प्रिपेयर करना है, तो आपको प्लेलिस्ट में लिंक गिवन है, आप उस जावा प्लेलिस्ट को देख सकते हैं अपने practical फाइल एंड प्रोजेक्ट को बनाने के लिए। ओके, सो वहाँ से आप प्रॉपरली अपना कोई भी एप्लीकेशन बना पाएंगे एंड अगर आपने अभी तक फाइल प्रिपेयर नहीं की है तो वो भी कर पाएंगे। Okay, so that was all for today. आज हमने एक डिटेल डिस्कशन किया regarding the practical and viva of information technology IT code 802 class 12। Students, अगर आपको कोई भी डाउट है रिगार्डिंग practical एंड viva या फिर और कोई डाउट है सो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपको वहाँ पर रिप्लाई कर दिया जाएगा। So that was all for today. Will meet you soon in the next video. Till then, bye bye.